Hey welcome back, I am Dharmendra sir from DSL learning. मेरे बच्चे, आपको मैं बेसिक सिखा रहा हूँ, बिल्कुल बेसिक से सिखा रहा हूँ, ध्यान रखिए इस बात को। आप डीएसएल लर्निंग पर बेसिक सीख रहे हो, डे वन डे टू हमने चैलेंज दिया आपको सिखाने के लिए, आपको बिल्कुल धीरे धीरे उंगली पकड़ के सिखा रहा हूँ। सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर, मुझे उम्मीद है आपने डे वन देखा होगा। डे टू जो आज दे रहा हूँ ना, ये उससे भी तूफानी है, समझिए गौर से। इसके साथ साथ जब बेसिक बढ़िया से आ जाएगा तब आप चले जाना DSL english पर, वहां पे हमने डे वन से डे तक एक एडवांस स्पोकन चैलेंज दिया है, वो आपको बहुत मदद करेगा। यहाँ पर समझिए गौर से, हमने यहाँ पे कहा कि बेसिक सेंटेंस सीखना है और बेसिक बोलना। अंग्रेजी शुरुआत कहाँ से करें सर, अंग्रेजी का जड़ क्या है सर, मुझे नहीं पता। बहुत दिनों से एक अमन वर्मा, एक अमन कुमार, अमन सैनी, एक लड़का है जो बार बार कमेंट कर रहा है, सर योर कौन सा पर्सन, योर सिंगुलर है कि प्लूरल सर, योर क्या है सर, ये बार बार लड़का कमेंट कर रहा है। आज उसका समस्या का समाधान हो जाएगा। आज बात कर रहा हूं, यहां पे देखिए गौर से, यहां पे एक चार्ट बनेगा आपके लिए, समझिए गौर से। यहां चार्ट बना रहा हूं जिसको हम बोलते हैं सब्जेक्ट। ध्यान रखिए गौर से बच्चे, यहां पे एक चार्ट बन रहा है सब्जेक्ट, ध्यान दीजिएगा। सब्जेक्ट के बाद लिखा हमने ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद लिखा हमने यहाँ पे पजेसिव, ध्यान रखिएगा पजेसिव, पजेसिव के साथ हमने प्रोनाउन लिख दिया, ध्यान रखिएगा। यहां पे लिख दिया हमने पजेसिव और यहां पे लिख दिया एडजेक्टिव, ध्यान रखिएगा ए डी जे एडजेक्टिव, एकदम बिल्कुल ध्यान हटाइएगा मत, एडजेक्टिव। यहां पे लिख दिया हमने सब्जेक्ट लिखा, ऑब्जेक्ट लिखा और यहां लिख दिया हमने पजेसिव एडजेक्टिव, यहां लिख दिया हम लोगों ने रिफ्लेक्सिव। ये पूरे चार्ट को याद रखिए, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, थोड़ा सा और लिख दे रहा हूं वहां पे। सब्जेक्ट का मतलब लिखिएगा यहाँ पे प्रोनाउन, प्रोनाउन लिखिएगा, प्रोनाउन होता है सब्जेक्ट, प्रोनाउन लिख दिया हमने। यहाँ ऑब्जेक्टिव के ध्यान रखिएगा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट प्रोनाउन रिफ्लेक्सिव। अब ध्यान दीजिए कि subject object possessive pronoun possessive, P R O N O U N, और डिटेल देता हूं पजेसिव प्रोनाउन, ध्यान दीजिएगा प्रोनाउन, प्रोनाउन, ध्यान रखिएगा उसे। अब subject object possessive pronoun possessive adjective, A D J है एडजेक्टिव, ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है बेसिकली। समझिए, एक चार्ट बना रहा हूं, इस चार्ट को बारीकी सब लिखिए फटाफट, फिर समझाऊंगा बढ़िया से। हमें लिखा आई।
we, you, he, she, it और दे। आई का ऑब्जेक्ट लिखा मैंने मी, वी का अस, यू का यू, ही का हिम, सी का हर, इट का इट, दे का देम। ठीक है बच्चे, बस लिखिए फटाफट। अब यहाँ ध्यान दीजिए, आई का प्रोनाउन लिखा हमने ओ यू आर आवर्स, वी का लिखा, सॉरी यहाँ पे ध्यान दीजिए, आई का हमने लिखा माइन। ठीक है बच्चे, पूरा लिखता हूं पहले, I me mine my myself. ठीक है बच्चे, वी का अस, आवर्स, आवर, आवर सेल्फ्स। ध्यान रखिए, जब सिंगुलर हो तो सेल्फ लगाते हैं, प्लूरल हो तो भी एस करते हैं। साथ साथ लिखते रहिए वरना छूट जाएगा। यू का यू, ऑब्जेक्ट यू हो गया, यहाँ पे करेंगे योर्स, यहाँ पे करेंगे योर, यहाँ पे करेंगे योर सेल्फ भी और भी ई एस भी लगाएंगे, योर सेल्फ या योर सेल्व्स। ठीक है बच्चे, ही का हिम, यहाँ पे करेंगे हम लोग हिज, यहाँ पे करेंगे हिज और यहाँ पे करेंगे हिमसेल्फ। ठीक है बालक, हर का यहाँ पे करेंगे हम लोग हर्ष, यहाँ पे करेंगे हर, यहाँ पे करेंगे हर सेल्फ। पहले चार्ट देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इट्स ध्यान रखिए, इसका प्रोनाउन इट्स नहीं होता है, ठीक है, यहाँ पे इट्स होता है, यहाँ पे करेंगे इट सेल्फ। फाइन बच्चे, यहाँ पे करेंगे them self, they their, T H E I R, T H E I R S, theirs, यहाँ करेंगे दियर, यहाँ करेंगे देम सेल्फ्स, देम सेल्फ। समझिए गौर से, ये बहुत महत्वपूर्ण चार्ट है। ये चार्ट आपको बेसिक इंप्रूव कराएगा। बच्चा ने पूछा था बार बार कि सर योर कौन सा पर्सन है, योर कौन सा सिंगुलर है कि प्लूरल है। अरे बच्चे अमन, सबसे पहले सब्जेक्ट ये है, इसका होता है सिंगुलर प्लूरल, ये तो एडजेक्टिव है, ये प्रोनाउन है, इसका कैसे पहले हिंदी समझो। आई का हिंदी होता है मैं, वी का हिंदी हम लोग या हम, यू का मतलब तुम या तुम लोग, ही का हिंदी वह, सी का हिंदी वह, इट का मतलब यह, दे का मतलब वे लोग या वे, दे का मतलब वे या वे लोग। समझिए बढ़िया से। मी का मतलब होता है बच्चे मुझे, ये ऑब्जेक्ट है। अस का मतलब हमें, यू का मतलब तुम्हें, हिम मतलब उसे, हर का मतलब ही उसे, इट का मतलब इसे, देम का मतलब उन्हें। समझिए बढ़िया से, देम का मतलब उन्हें। मैं कोशिश कर रहा हूं साफ लिखने का, उन्हें। ठीक है बालक। माइन का मतलब हो गया, ध्यान रखिए पजेसिव, यहां ध्यान दीजिए, ये चार्ट को बड़े बारीकी से लिखना है। पजेसिव का मतलब अधिकार, पजेशन करना, जिस पे अधिकार हो उसको हम पजेसिव कहते हैं। पजेसिव प्रोनाउन है, पजेसिव एडजेक्टिव है, डिटेल पढ़ाऊंगा, समझिए बढ़िया से। पजेसिव प्रोनाउन, इसका हिंदी होता है अपना, इसका हिंदी होता है अपना, इसका भी हिंदी होता है अपना। बहुत बारीकी से आज क्लास सीखना आपको है। अपना अपना दोनों का हिंदी होता है। और रिफ्लेक्सिव का हिंदी होता है खुद, इसका मतलब होगा खुद, ये खुद के बारे में बताएगा, डिटेल पढ़ाऊंगा, बढ़िया समझिए, डिटेल क्लास दे रहा हूं। तो माइन मतलब अपना, तो यहाँ पे माइन मतलब अपना, आवर्स मतलब ये अपना, योर्स मतलब ये अपना, तुम्हारा वाला अपना है ना, हिज मतलब ये अपना। आप ध्यान दीजिए, इसको आपने कॉपी कर लिया तो फिर मैं इसको वापस लाऊंगा, पहले आप इसको एक बार लिख लीजिए, फिर मैं वापस फिर से इसको लाऊंगा समझाने के लिए। पहले ये समझिएगा और से इसको समझने के लिए यहाँ देखिए एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव का प्रयोग कभी अकेले नहीं होता, एडजेक्टिव के बाद हमेशा नाउन चाहिए। तो पहले ध्यान रखिए, इन सारे शब्दों के बाद प्लस करके नाउन आएगा ही आएगा, यानी बिना नाउन के प्रयोग कर गलत हो जाएगा। इन सारे शब्दों का प्रयोग अकेले होता है, प्लस नाउन किया तो गलत हो जाएगा, ध्यान रखिए। इसके बाद नाउन आएगा ही आएगा, ये ध्यान रखिए, इस बात को याद रखिए। एडजेक्टिव बिना नाउन का नहीं होता है, इसको मैं चर्चा करता हूं अभी, मैं पहले इसको छुपाता हूं, फिर से आपको समझाता हूं एग्जाम्पल के साथ, तब समझाएगा। हमने कहा बच्चे एक कलम है, हमने लिखा कि दिस पेन इज योर. ध्यान दीजिए बच्चे, अमन बाबू ध्यान रखिएगा, आप बार पूछे थे सर योर कौन सा पर्सन। अब बताइए ये योर जो है सिंगुलर प्लूरल कैसे होगा? ये एडजेक्टिव है, वापिस आइए ना, ये है क्या योर, क्या है एडजेक्टिव है, इसके बाद नाउन नाउन आएगा, नाउन नाउन नाउन, ये एडजेक्टिव है बेटा, ये एडजेक्टिव है अमन, तो कैसे हो जाएगा बिना नाउन का? आप तीन दिन से क्वेश्चन पूछ रहे थे सर योर क्या है, सर योर क्या है, मैंने आपको जवाब भी दिया था, पढ़ा दूंगा। अब देखो यहाँ योर्स है, ये प्रोनाउन है, ये बन सकता है सब्जेक्ट, ये बन सकता है सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, अभी पढ़ाऊंगा। और ये पजेसिव एडजेक्टिव है, इसके बाद नाउन चाहिए। अब तुम पूछेगा कि सर गुड बताइए सर कि ये गुड कौन सा नाउन है। अब बताओ कि गुड कोई नाउन होता है क्या? गुड कोई गुड को गुड के बाद हम लिखेंगे बॉय, ये बॉय ना नाउन है, बॉय ना सिंगुलर प्लूरल होगा, ये गुड कैसे हो सकता है? और समझ आया? तो गुड तो एडजेक्टिव है, उस तरह से योर भी क्या है, एडजेक्टिव है। समझिए बढ़िया से। अब मैं कुछ एग्जाम्पल, कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं। हमने कहा कि दिस पेन इज योर, यह कलम तुम्हारा है। फिर लिखा दिस पेन इज योर्स, और फिर लिखा दिस इज योर पेन। समझिए बात को, हम कहना चाहते हैं, समझिए गौर से, हमने इसका हिंदी है दिस पेन इज योर, लोग बोल चाल में इसको सही करते हैं। अब बताइए योर है क्या? एडजेक्टिव। तो बोलो योर के बाद चाहिए क्या? नाउन। नहीं है तो गलत हो गया। This pen is yours, yours क्या है? प्रोनाउन, और प्रोनाउन सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कुछ भी बन सकता है। तो बोलो यहाँ पे जो योर्स हुआ ये प्रोनाउन हुआ, और प्रोनाउन है तो ये सही हुआ, क्योंकि प्रोनाउन सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कुछ भी बन सकता है। This is your pen, pen noun है, योर उसके पहले आया है, ये हो गया एडजेक्टिव, इसलिए सेंटेंस तुम्हारा सही हो गया। This is your pen, this is your pen. Aman समझ में आ गया हो तुमको। तो this is your pen, this pen is yours, यहाँ पे योर्स प्रोनाउन है, यह नाउन है। तो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होता है। ध्यान दीजिएगा, ओके। अंग्रेजी में बेसिक कल क्या पढ़ाया था? अंग्रेजी होने के लिए क्या चाहिए? सब्जेक्ट वर्ब और अदर वर्ड चाहिए। अब जरा ध्यान दीजिए कि दिस पेन सब्जेक्ट, इज हो गया वर्ब। अब बोलिए अदर वर्ड का मतलब क्या? ऑब्जेक्ट। तो योर ऑब्जेक्ट कैसे हो सकता है? इसको तो नाउन चाहिए ही चाहिए, तो गलत हुआ कि नहीं हुआ? तो दिस पेन इज योर्स, ये योर्स क्या है? प्रोनाउन है। This pen is yours, yours हो गया अदर वर्ड, ये तुम्हारा सही हो जाएगा। और this is your pen, your के बाद नाउन आ गया, दोनों मिलके बन गया ऑब्जेक्ट, इसलिए सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया, अदर वर्ड हो गया, यह भी सही हो गया। वापिस आइए, अब एग्जाम्पल और दूंगा आपको, यहाँ सिखाने का प्रयास वही तो मैं कर रहा हूं। वापिस ये देखिए हमने क्या लिखा था, आई मतलब मैं, यानी कि ये काम कर सकता है सब्जेक्ट का, यह काम कर सकता है ऑब्जेक्ट का, यह काम कर सकता है प्रोनाउन का, यानी ये भी बन सकता है सब्जेक्ट या बन सकता है ऑब्जेक्ट, यह भी बन सकता है सब्जेक्ट या बन सकता है ऑब्जेक्ट। जैसे माइन इज गुड है ना, आवर्स आर हैप्पी, इस तरह से आप बना सकते हो, आप जो बोलना चाहो बोल सकते हो। ये हो गया तुम्हारा एडजेक्टिव, ये बिना नाउन का नहीं आएगा। My pen, our pen, your pen, his pen, her pen, its pen, their pen. तो ये अभी जब भी आएगा तो इसके बाद नाउन आएगा, बिना नाउन का ये नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा। इसके बाद नाउन लगाना ही पड़ेगा, बिना नाउन के कोई सेंटेंस बोलो गलत हो जाएगा। हमने बोला this is my, this is your, सब गलत है।
सब गलत है, कैसे बोलना है अंग्रेजी, बेसिक कमजोर है, पहले बेसिक देखिए तब अंग्रेजी स्मार्ट होगा। जड़ नहीं है अंग्रेजी कैसे होगा, पहले बेस बनाइए अंग्रेजी स्ट्रांग हो जाएगा। तो यही बेस है, माय our your his हर का प्रयोग नाउन के साथ करिए, अकेले मत करिए। इसका प्रयोग बिना नाउन का करिए, इसके बाद नाउन मत लगाइए। यानी the use of possessive pronoun, the use, the use of possessive pronoun without a noun. If we use with noun, the sentence is wrong. If we use the use of possessive adjective with a noun, if we use without noun, the sentence is wrong. Possessive pronoun का प्रयोग बिना नाउन का करिए, possessive adjective का प्रयोग नाउन के साथ करिए, वरना गलत हो जाएगा। इसको देखिए, इसको रिफ्लेक्सिव करते हैं। रिफ्लेक्सिव का मतलब होता है खुद, स्वयं, मैं अपना काम खुद करता हूं। I do my work myself. अब समझिए गौर से, इसको आपने लिख लिया गौर से, अब समझाता हूं आपको, वह समझिए बेसिक कॉन्सेप्ट जो आपको मैं इसको छुपा ही देता हूं, फिर जो जरूरत पड़ सकता है। अब देखिए मैं लिखा कि मैं, समझिए गौर से, हमने कहा कि मैं उसे पढ़ाता हूं, मैं उसे पढ़ाता हूं। अब ध्यान दीजिए कि मैं उसे पढ़ाता हूं। अभी आप चार्ट में देखो, आपके पास चार्ट है ना, चार्ट में देखो मैं क्या था, सब्जेक्ट था, तो मैं को लिखा आई, राइट। उसे पढ़ाता हूं, सब्जेक्ट के बाद आपको क्या चाहिए बच्चे, वर्ब। तो वर्ब चाहिए क्या है, पढ़ाना, तो आई टीच। अब बोलो उसे, उसे कहां पे था बालक, उसे कहां था, था ना ऑब्जेक्ट में, याद करो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। तो आई उसे, उसे को बोलो हिम लिखा था, देखो चार्ट में, देखो अभी चार्ट में देखो फटाफट, देखो मैं चार्ट दिखाता हूं, अभी चार्ट में उसको छुपाया हमने। अब देखो चार्ट में, चार्ट में देखो, देखो उसे का क्या लिखा, हिम ने लिखा। कहा यार तुम खोए हो। अब कहो सर हर भी तो है, अरे बेटा हर है तो लड़की के लिए हर भी लिख सकते हो, हिम भी लिख सकते हो। हिम का मतलब पुरुष, हर का मतलब लड़की, क्योंकि सी आता किसके लिए, लड़की के लिए, ही आता किसके लिए, लड़का के लिए। है देखो आई मतलब मैं, वी मतलब तुम और मिल गए तो हम हो गए, यू का मतलब तुम, ही मतलब वह पुरुष, सी मतलब लड़की, इट मतलब यह वस्तु, दे मतलब वे लोग, वस्तु भी व्यक्ति भी सब मिलके, मी मतलब मुझे, ये सब्जेक्ट बनेगा, ये वर्ब के बाद आएगा, ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये वर्ब के बाद I beat him, I beat him, I के बाद बीट आ गया पीटना, हिम, तो हिम हो गया ऑब्जेक्ट, बस नहीं रहो ना। तो ही मतलब वह, हिम मतलब उसे, देख रहे हो ना, सी मतलब वह, हर मतलब उसे। तो हिंदी याद रखो, मुझे, हमें, तुम्हें, उसे उसे, इसे, उन्हें। देख रहे हो। फिर माइन, ये हो गया अपना दिखाने वाला, ये भी अपना वाला हो गया, और ये हो गया खुद वाला, है ना। अभी एग्जांपल दूंगा, खुद, मैं खुद तो माई सेल्फ, तुम खुद तो योर सेल्फ, वे लोग खुद तो देम सेल्फ, वह खुद लड़की के लिए तो हर सेल्फ, लड़का के लिए तो हिम सेल्फ। याद आ रहा है? मैं बार बार फोकस कर, इसको स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, फटाफट ले लिया स्क्रीनशॉट, ले लो फटाफट, इसको लिख भी लो बार बार, इस वीडियो को ना रोक करके बारीकी से लिखो, देखो, दोबारा देखो, मित्रों को दिखाओ, फोन करके बताओ, तब जाके सीख पाओगे। इसको इतना शेयर करो, इतना सब्सक्राइब करो, इतना शेयर और सब्सक्राइब करो कि ये वीडियो ना, ये चैनल ना एक दस दिन में लाखों लाख पहुंच जाए, तब आपको बढ़िया मजा आएगा पढ़ने में। अब देखिए गौर से, मैं इसको वापस भेजता हूं और वापस लाता हूं, वापस की तरफ चलिए। हमने कहा मैं उसे पढ़ाता हूं, कितना बेस दे रहा हूं, मैं उसे, तो मैं हो गया सब्जेक्ट। अब चाहिए हमको वर्ब, कल पढ़ाया था बेसिक क्लास में, तो मैं उसे पढ़ाता हूं, आई टीच, टीच मतलब पढ़ाना। अब उसे का अंग्रेजी बोलो क्या था, हिम था, तो आई टीच हिम हुआ ना सही, मैं उसको पढ़ाता हूं, है ना। अब देखो गौर से और सिखाता हूं आपको, तो आप आपको और सिखाता हूं, और सीखिए। मैं कहा कि मैं अपना काम खुद करता हूं, देखिए गौर से, मैं अपना काम खुद करता हूं। अब सेंटेंस सीखिए पहले, सब्जेक्ट हो गया मैं, याद करो, याद लिखा था आई। अब करना, करना हो गया वर्ब, तो आई डू, क्योंकि सब्जेक्ट चाहिए, वर्ब चाहिए, अब वर्ब के बाद अदर वर्ब चाहिए, तो मैं अपना देखो काम, तो आई डू अपना काम खुद। अब खुद भी आ गया, अपना भी आ गया, काम भी आ गया, तो आई डू. अब देखो अपना हो गया एडजेक्टिव, काम हो गया नाउन, और एक खुद हो गया सिर्फ लास्ट वाला हो गया, तो आई डू माई मतलब अपना, आई, आई का अपना कौन था, माई था ना, आई का अपना कौन था, माई। देखो गौर से, आप समझो बेटा, आप गौर से फटाफट छुपाया, वापिस लाया हमने इसको, देखो वापिस, ये देखो, तो आई, ये सब एक लाइन में है, आई मी माइन माई माई से, देख रहे हो। तो आई का अपना कोई पूछे तो क्या बोलना, माई। देखो गौर से, एक एक पॉइंट सुना रहा हूं, आई का अपना माई, और खुद बोलना हो तो myself, I do my work myself. We का अपना आवर्स, आवर और आवर सेल्व्स, तो वी का अपना our, our work, we do our work. तुम अपना काम करते हो, you do your work, your work, work हो गया नाउन, देखो ना, you do your work, your work, his work, वह अपना काम करता है, ही डज हिज वर्क, तो वह अपना काम करती है, she does her work, her work, है ना। देखो वे लोग अपना काम खुद, they do their work, their work, their work, और कहाँ खोते हो? देखो बारीकी से पढ़ो, मजा आ जाएगा। इतना गला फाड़ रहा हूं आपके लिए ना, सिखाने के लिए ना, तो सीखोगे तब ना। तो वह अपना काम दियर वर्क, इसको बारीकी से देखिए बच्चे, ये बड़ा बढ़िया चीज पढ़ा रहा हूं आपको। ये कभी कभी बढ़िया निकल जाता है, मैं तो कभी लगता है कितना मैं निकाल देता हूं, मैं अपने आप को शाबाशी देता हूं, निकाल देता हूं कभी कभी। देखो यहाँ से, तो I do my work, I do my work, खुद, खुद का क्या लिखा था वहां, सेल्फ था ना, तो I do my work myself. आप रोते हो ना कि मेरा बेसिक सर कमजोर है सर, क्या करूं सर। अरे बेसिक बेसिक कमजोर नहीं है, बेसिक स्ट्रांग है, आपको सही मास्टर नहीं मिला, सही टीचर नहीं मिला जो जड़ को हिला दे। पेड़ गिराना है जड़ को हिला दे, अंग्रेजी सीखना है जड़ को हिला दूंगा। अंग्रेजी की बात करते हो दिमाग में घुस जाऊंगा, दिमाग में इतना घुसा दूंगा कि तूफान मचा दूंगा। अभी तो सीखा कहां, अभी देखा कहां आपने, अभी क्लास आपने मेरा देखा कहां, अभी तो शुरुआत भी नहीं किया हूं। आपको चैलेंज दिया, सिखा दूंगा अंग्रेजी बोले, लिख-, बोलना लिखना सब। आप बस एक बार दिल्ली आ जाना, कोई दिक्कत हो। और न तो पता है क्या है, अभी एक ऑफर भी चल रहा है, आधा फीस माफ फाउंडेशन कोर्स में, एक बार लेके बढ़िया से पढ़ ही लो, मैं सलाह दे रहा हूँ। ये सब चीज तो वहां हलवा बना दूंगा। देखो गौर से, मैं अपना काम खुद करता हूँ, I do my work myself, I do my work myself, I do my work myself. समझ पा रहे हो ना? डिटेल पढ़ना चाहते हो तो व्हाट्सएप नंबर पे कॉल करो, जो कॉल नंबर दे रहा हूँ, व्हाट्सएप करो। आपको आपके देखिए क्या ऑफर हो रहा है, कितना बढ़िया क्लास मिल रहा है। अब देखो यहाँ पे ध्यान दो, अब यहाँ पे हजार सेंटेंस में बुलवा रहा हूं आपसे, बोलिए तुम अपना काम करते हो, बोलो अंग्रेजी, तुम अपना काम करते हो, यू डू योर वर्क। देखो लिख रहा हूं, तुम अपना काम करते हो, फटाफट बोलो यू डू, लिख दे रहा हूं एक, यू डू योर वर्क, बोलो फटाफट, तुम अपना काम करते हो, यू डू योर वर्क। मैं अपना काम करता हूँ, आई डू माई वर्क। वह अपना काम करती है, शी डज हर वर्क। वह अपना काम करता है, ही डज हिज वर्क। वे लोग अपना काम करते हैं, दे डू दियर वर्क। अच्छी बात है। अब खुद वाला जोड़ दो, मैं अपना काम खुद करता हूं, मैं अपना काम खुद, तो खुद आ जाएगा तो क्या आ जाएगा लास्ट में, माई सेल्फ। फटाफट, मैं अपना काम खुद करता हूं, I do my work myself. तो अपना काम खुद करता हूं, you do your work yourself. वह अपना काम खुद करता है, he does his work himself. वह अपना काम खुद करती है, she does her work herself. वे लोग अपना काम खुद करते हैं, they do their work themselves. आसान हुआ कि नहीं हुआ अंग्रेजी? हुआ ना। तो किस बात का देर है भाई, इसको शेयर करो ना पूरे लाइफ में, पूरे हिंदुस्तान में। और dsl English भी देख लो एक बार, मजा है ना तो कमेंट करो, मेरा उत्साह बढ़ाओ। मेरा उत्साह आप ही तो हो ना, आप ही ना हो मेरे, तो इसको उत्साह बढ़ाओ ना, कमेंट करो पूरा से पूरा बढ़िया से। जो मेरे स्टूडेंट देख रहे हैं उसको कमेंट भरमार करो, भरमार बढ़ाओ इसको, तब ना मजा मुझे भी आएगा। जोश कैसे मिलेगा, मैं भी अकेला तू भी अकेला, तो दोनों मिल के चलेंगे तब ना बनेंगे दुकेला। ठीक बेटा, थैंक यू मच, फिर से मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। नमस्कार, थैंक यू।